स्मार्ण रहे दुख और सुक मानव जीवन की रीत है जिस प्रकार धर्ती पर रीत्वों में पडिवर्तन आता है उसी प्रकार जीवन में भी पडिवर्तन आवश्य भावी है नमस्कार बोलते तारे आप देख रहे हैं आपके साथ मैं हूँ सुना लिठाकुर छे फरवरी से फालगुन मास की शुरुवात हो जाएगी फालगुन मास में बतादे की ठंड खतम हो जाता है और गर्मी की शुरुवात हो जाती है ऐसे में फालगुन मास में शीतल और सामाने पानी से स्नान करना चाहिए ये सेहत के लिए उत्तम माना जाता है फालगुन मास में फ्रिकृष्ण की सुर्गंधित फूलों से उपासना और मालक्ष्मी की गुलाग के इतर से पूजा भुलेनात का जलविशेक रुद्रविश जरूर करना चाहिए साथी बतादे के इस महिने में तीनों की विशेश उपासना से दुखों का अंत होता है और वैवाहिक जीवन में खुशाली आती है धन में भी लाव मिलता है फालगुन महिने के रात के समय भोजन में अनाज का प्रयोग कम से कम करना चाहिए इस महिने स चना खाना मना है और साथ ही मौस्मी फल का अधिक सेवन करे सब्जियों का सेवन करे मांसहार धोजन ना खाये और पालगुन महिने में मन के कारक चंद्रमा का जनम हुआ था इस महिने में चंद्रमा को रोजाना दूद से अर्ज देने पर शीतलता प्राप्थ होती है कहते हैं कि कुंद्ली में चंद्रमा के घर शत्रू ग्रह भी बैठे तो तब भी शुबधा ही परदान करते हैं चंद्रमा की पूजा से हिर्दे संबंधी रोग खत्म होते हैं चले अब राशिफल की शुरुवात करते हैं शे फरवरी का दिन आपका कैसा रहेगा ये आपको बताती हूँ साथ ही आपको बताऊंगी कि आपके लखी नमबर और लखी कलर क्या है शुरुवात में शुराशी से करते हैं यदि आप रेंग संबंध में हैं तो आपके पार्टर का ध्यान रखें क्यूकि उनका स्वास्थ खराब हो सकता है आज आपके कुणली में चंद्रमा अच्छा नहीं है जो आपके पार्टर के स्वास्थ से जुरा है चले आप आपको लखी नंबर और लखी कलर बता देती हूँ, आपका लखी नंबर दो है, लखी कलर आपका काला है चले आप जोब करते हैं तो ओफिस में कुछ सर्प्राइज मिल सकता है और आपके सहकर्मी भी आप से बहुत खुश होंगे, ऐसे में सभी का धन्यवाद करना ना बुले आपका लखी नंबर एक है, लखी कलर आपका कुलाबी है चले आप बात करते हैं सिंग राशी की घर वाले आपके लिए रिष्टा ढून रहे हैं तो आज आपके लिए अच्छा रिष्टा आ सकता है लेकिन आपकी उसमें कम ही रूची होगी ऐसे में कोई भी नर्ने सोच समझ कर ले और अच्छे से विजार भी मर्श कर कर ले आपका लखी नंबर आठ है, लखी कलर आपका पूरा है और चले आप बात करते हैं कन्या राशी की घर में अपने भाई बहन के साथ कुछ नया करने का प्रयास करेंगे जो आपके माता पिता को खुश कर देगा भाई बहनों के बीच आपसी प्रेम में बढ़ोतरी होगी चले आपका लखी नंबर और कलर आपको बता देती हूँ आपका लखी नंबर तीन है, लखी कलर आपका ग्रे है करने के बाद बात करेंगे तुला राशी की बिजनस में घाटा होगा जिस कारण आप परिशान होगे सभी के साथ आपसी संबंद मजबूत रखने का प्रयास करेंगे लेकिन फिर भी किसी के नाराज होने की संभावना है चले तुला राशी वाले जातकों का लखी नंबर और कलर आपको बता देती हूँ आपका लखी नंबर साथ है, लखी कलर आपका महरून है और अब बात करते हैं व्रिष्चक राशी की किसी चीज को लेकर मन शंका में रहेगा और क्या करे क्या ना करे वाली स्थिती रह सकती है ऐसे में अपने किसी मित्र के साथ बात को अवश्च्ट साजा करें चोले व्रिष्चक राशी वाले आपका Lucky Number Color बता देती हूँ Lucky Number 4 है Lucky Color आपका आथमान है और Lucky Number Color के बाद बात करेंगे धनू राशी की किसी बात को लेकर मंड में पच्चतावा रहेगा मांसिक तनाव रह सकता है लेकिन किसी को जताएंगे नहीं शाम में सिर में दल्द की शुकायत रह सकती है चोले धनू राशी वाले जात्कों का Lucky Number राशी जान लेते हैं आपका Lucky Number 2 है Lucky Color आपका संत्री है और अब बात करेंगे मकर राशी की किसी दोस्त की शादी में जाने का प्लैन बना सकते हैं खर्चे बढ़ जाएंगे और आपका किसी के ओपर आकर्शन भी आ सकता है चोले मकर राशी वाले जात्कों का Lucky Number राशी जान लेते हैं आपका Lucky Number 6 है Lucky Color आपका संत्री है और अब बात करेंगे कुम राशी की बातों बातों में कुछ ऐसा कह जाएंगे जो आप कहना नहीं चाहते हो इसलिए सोच समझ कर बोले ताकि बाद में आपके लिए समस्या ना हो चले मीन राशी वाले जात्कों के लिए Lucky Number राशी जान लेते हैं आपका Lucky Number 7 है Lucky Color आपका सले ली है बोलते अतारे में फिलहाल इतना ही नमस्कार